आज की कहानी सुनकर आप दंग रह जाएंगे। इससे पहले कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कहानी है, राजस्थान का एक जिला है उदयपुर, और दरअसल उदयपुर के सर्किट हाउस के प्रबंधक नरेश वर्मा उस इलाके के डीएसपी चांदमल को फोन करते हैं। कहते हैं कि साहब 23 जनवरी 2024 की रात को उनके यहाँ पर फिलहाल कमरा नंबर 211 में एक सीबीआई ऑफिसर है, उनके साथ उनके तीन दोस्त भी आकर ठहरे हुए हैं। तो जैसे डीएसपी ने यह बात सुनी तो उनका ठीक है, उनका ख्याल रखो, अच्छे से खाना खिलाओ, कोई बात हो तो बताना। जैसे ही डीएसपी ने यह बात कही तभी प्रबंधक यानी कि मैनेजर नरेश वर्मा कहते हैं कि साहब मुझे कुछ थोड़ा डाउट होता है, और जैसी ही डाउट वाली बात आती है तो कहते हैं कि ठीक है, उनका I card देख लो, I card देखने के बाद चेक करो और चेक करने के बाद तुम्हें कुछ डाउट लगता है तो ठीक है, फिर आगे देखते हैं, बात करते हैं। उन्होंने कहा जी हाँ, मैं उनका I card भी देखा, मैंने उनके डॉक्यूमेंट भी चेक किए हैं और डॉक्यूमेंट चेक करने के बाद ही मुझे कुछ थोड़ा डाउट हो रहा है। आप एक काम करिए, आप इस मामले की जांच करवा लीजिए, अगर कुछ गड़बड़ जरूर है। जैसे ही डीएसपी ने यह बात सुनी, डीएसपी ने उस सीबीआई ऑफिसर के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी इकट्ठी की। इकट्ठे करने के बाद सीधा एसपी उदयपुर को फोन लगा दिया और एसपी उदयपुर से कहा कि सर्किट हाउस के अंदर एक सीबीआई के ऑफिसर हैं जो अपने आप को एसपी बता रहे हैं और आईपीएस बता रहे हैं। अब साहब आईपीएस ऑफिसर के बारे में जैसे ही एसपी उदयपुर को यह बात पता चलती है तो उन्हें कहा कि ठीक है, मैं बात करता हूं। तुरंत ही एसपी उदयपुर अपने उच्च अधिकारी यानी कि आईजी साहब को फोन मिलाते हैं और आईजी साहब से पूरी कहानी बताते हैं कि मुंबई के बांद्रा में एक आईपीएस ऑफिसर हैं जिनका नाम सुनील कुमार सांगला है, तो इसलिए सर देख लीजिए कहीं कोई गड़बड़ तो नहीं है। अब जैसे ही इन्होंने आईजी साहब ने यह पता करने की कोशिश की तो पता करने के लिए पूछा गया, मुंबई फोन किया, सीबीआई ऑफिसर के बड़े बड़े लोगों से बातचीत की कि क्या कोई सुनील कुमार सांगला नाम का कोई ऑफिसर है। तो यह बात पता करने के लिए 23 तारीख की रात से शुरुआत हुई थी और 24 तारीख का दिन निकल आता है, सुबह हो जाती है और जैसे ही वहां से फोन आता है तो पता चलता है कि यह ऑफिसर ओरिजिनल नहीं है बल्कि डुप्लीकेट है। और जैसी डुप्लीकेट वाली बात आती है तुरंत फिर आईजी साहब एसपी को, एसपी डीएसपी को, डीएसपी इंस्पेक्टर को फोन कर देता है और कहता है कि इस मामले की जांच पड़ताल करिए, जितनी जल्दी हो सके उन्हें पकड़िए, उनसे बातचीत करनी है। जैसे ही बातचीत करने वाली बात आती है, बात इसलिए भी थी क्योंकि यह बात 24 जनवरी 2024 की थी, ठीक दूसरे दिन यानी कि 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस था और इसलिए पूरे उदयपुर में हड़कंप मच जाता है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये टेररिस्ट ऑफिसर बनकर घूम रहे हो और किसी बड़ी वारदात को अंजाम न दे। जैसे यह बात होती है उसके बाद फिर सर्किट हाउस जाया जाता है।
सर्किट हाउस जाने के बाद नरेश वर्मा से पूछ लिया जाता है कि तुम्हें कैसे लगा कि वह फेक है। उन्होंने कहा कि साहब एक अपने आप को आईपीएस ऑफिसर बता रहा था, तीन लोग उसके साथ थे, वह ऑटो से सीधा सर्किट हाउस में आकर उतरते हैं और उनके जो पहनावा था, उनकी बातचीत का ढंग मुझे ऐसा लग रहा था कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। हालांकि मैंने रूम नंबर 200 दिया और जैसे पता चला मैं तुरंत ही डीएसपी साहब को इन्फॉर्मेशन दे दी थी। अब पूरा दिन हो जाता है, यानी कि 24 जनवरी 2024 का पूरा दिन हो जाता है। अब पुलिस जगह जगह तैनात कर दी जाती है कि आखिरकार उदयपुर में कहीं भी किसी भी हिस्से में वह चारों के चारों दिखाई देते हैं तो उन्हें गिरफ्तार कर लिए जाए और गिरफ्तार करके उन्हें थाने लाया जाए। लेकिन पुलिस ने जितने जाल बिछाए थे उस जाल में वह कहीं भी फंस नहीं रहे थे। आखिरकार शाम हो जाती है और वह लोग पुलिस के हाथ ही नहीं लगते। अब पुलिस वाले करें तो क्या करें, यह बात जब आईजी साहब तक पहुंचती है तो आईजी साहब ने कहा कि ठीक है, उन्होंने सर्किट हाउस में कोई ना कोई अपनी इंफॉर्मेशन जरूर दी होगी। आप एक काम करो, सर्किट हाउस के देखो, रजिस्टर चेक करो, वहां पर कुछ ना कुछ ऐसा होगा। दरअसल जब चेक किया जाता है तो एक फोन नंबर दिया होता और फोन नंबर जब दिया हुआ था, ऐसी स्थिति में अगर कोई अधिकारी उन्हें फोन करता है तो जाहिर सी बात है पोल खुल सकती थी। इसलिए उन्होंने सर्किट हाउस के ही किसी बंदे से कहा कि तुम्हें एक सवाल जवाब करने चाहिए, बातचीत करनी चाहिए। इधर से सर्किट हाउस से फोन लगाया जाता है और फोन लगाने के बाद कहते हैं कि क्या सीबीआई के ऑफिसर सुनील कुमार सांगला की बात कर रहे हैं? वह कहते हैं हाँ मैं बात कर रहा हूं। कहते हैं सर आज रात को यही ठहरोगे या फिर यहां से आप चले गए हैं? वह कहते हैं कि बताइए क्या बात है पुलिस साहब, मैं तो बस इतना पूछ रहा था कि अगर आप यहां आना चाहते हैं, कितने लोग हैं आप बता दीजिए, मैं आपका डिनर का भी इंतजाम कर दूंगा। दरअसल सर्किट हाउस जो होते हैं, सर्किट हाउस अधिकारियों के लिए बनाए जाते हैं। सर्किट हाउस गणमान्य व्यक्तियों के लिए, नेताओं के लिए, विधायक सांसदों के लिए, तो उसमें अच्छे अच्छे लोग आकर रुकते हैं, तो उनके लिए नाश्ता भी, उनके लिए खाना भी मिलता है और कई तरह की सुविधा भी होती है। बड़े बड़े कमरे होते हैं, खूबसूरत जगह होती है, बड़ा सा लोन होता है, हरा भरा एक एरिया होता है। तो वहां पर इस तरह के ऑफिसर उन्हें सिर्फ अपना कार्ड जमा करना पड़ता है। कुछ थोड़ी सी फीस होती है, कई अधिकारियों से ली जाती है, कई से नहीं ली जाती, कई नेताओं से फीस ली जाती है, कई से फीस नहीं ली जाती। अब जैसे ही यह बात आती है तो उसके बाद फिर वह सर्किट हाउस से फोन पहुंच जाता है। सीबीआई के ऑफिसर कहते हैं कि ठीक है, अब उन्हें तो खाने की बात थी, उन्हें तो सुख सुविधा मिल रही थी। एक रात पहले भी वह इसी जगह पर सुख सुविधा लेकर चले गए थे। अगले रात वो फिर आ जाते हैं और जैसे ही आते हैं तुरंत ही इन्हें उस इलाके के यानी कि हाथीपोल की जगह होती है। यहाँ पर जो एसएचओ होते हैं उनको फोन किया जाता है कि आप जाइए जाकर देखिए और जाकर बातचीत करना, ठीक से तहजीब के दायरे में रहकर बात करना। ऐसा ना हो कि सचमुच कहीं आईपीएस ऑफिसर हो, सचमुच कहीं सीबीआई ऑफिसर हो और तुम जाकर कुछ वहां बदतमीजी करने लगे तो वह टांग देगा, यानी कि तुम्हारे खिलाफ बड़ी से बड़ी कार्रवाई हो सकती है। कुल मिलाकर वो चारों लोग मौके पर पहुंच जाते हैं, उदयपुर के एसपी साहब भी पहुंच जाते हैं और इंस्पेक्टर साहब ने जानबूझकर उनको उल्टे हाथ से सलूट किया और उल्टी हाथ से सैल्यूट जब उन्होंने किया तो उन्होंने इसका जवाब भी दे दिया। और यही बात एसपी उदयपुर को बड़ी खटकती है कि गलत सैल्यूट से आखिरकार यह क्यों कर रहे हैं, क्यों ले रहे हैं कि कुछ ना कुछ दाल में काला है। हालांकि यह तो खैर पता चल चुका था कि यहां सीबीआई में इस नाम का कोई ऑफिसर है ही नहीं। तभी पूछते हैं कि तुम्हारा बैच कौन सा होता है, कि साल 2020 में मैंने यूपीएससी क्लियर किया था, दो मेरी रैंक आई थी और मुझे आईपीएस का कैडर मिला था। हालांकि मैं यानी कि राजस्थान पुलिस ने भी जॉब की है दो तीन महीने के आसपास और साथ ही मैं इनकम टैक्स में क्लर्क की भी नौकरी की थी। साल 2019 में बड़ी मेहनत किए हैं साहब। जब ऐसी बात कर रहे थे तो बेस के बारे में पूछा जाता है कि आपका बेस कौन सा है और जैसे बेस पूछा जाता है तो वह 200 आरआर बोल देते हैं, जबकि 75 आरआर चल रहा है। 200 आरआर का नंबर लगभग 125 साल के बाद आएगा। उनके 100 साल से भी ज्यादा की कहानी बोल चुके थे, यहीं से पड़ जाते हैं। पुलिस ने जब इनकी मामले की जांच पड़ताल करने शुरू की है तो जांच पड़ताल करने के बाद कुछ ऐसी बात निकाल कर आती है। दरअसल यह रहने वाले होते हैं कोटपुतली एक बहरोड, कोटपुतली बहरोड जिला है, उसी का एक बांसुरी इलाका है, बांसुरी इलाके का गांव लगता है हमीरपुर, वहां के रहने वाले होते हैं सुनील कुमार सांगला, जो कि खुद को आईपीएस ऑफिसर बता रहे थे साल 2020 के, और उनके साथ इंद्राज सैनी, अमित चौहान, सत्यनारायण, इनमें से एक इनका साल होता है। बाकी के दो दोस्त होते हैं। पूरे दिन यह उदयपुर में घूमते हैं, शाम को सर्किट हाउस पर रुक जाते हैं, अगले दिन जाते हैं, फिर पूरे दिन घूमते हैं, फिर जाकर सर्किट हाउस पर आ जाते हैं, पकड़े जाते हैं और पकड़ने के बाद पता चलता है कि जब इनके बारे में जांच पड़ताल की जा रही थी तो पता चलता है कि पावटा एक जगह है जो उनके गांव से पास में लगता है। वहां से जैसे ही लोगों को पता चलता है कि यह आईपीएस ऑफिसर है तो उनकी शादी भी तय हो जाती है, इनके सगाई हो जाती है। बीवी बड़ी खूबसूरत थी, इलाके में नाम हो जाता है और इलाके में नाम तब होता है, यह बात है अप्रैल 2022 की इन्होंने अपने फेसबुक को जब चेक किया जाता है तो उसमें हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत उनके दो लेटर हेड पर लिखा हुआ वकायदा सुनील कुमार सांगला को बधाई दे रहे हैं कि आपको आपकी जो पोस्टिंग हुई है, हम आपकी इसके लिए बड़ी शुभकामनाएं देते हैं, बधाई देते हैं।
और यह जैसे ही उन्होंने पोस्ट अपने फेसबुक पर किया तो फेसबुक पर यह पोस्ट वायरस होता है। तो उनके गांव के लोगों को पता चल जाता है और जैसे ही गांव के लोगों को पता चलता है तो गांव के लोग चौपाल पर हजारों की संख्या में लोग इकट्ठे होते हैं, क्योंकि यह धोबी बिरादर से भी बिलोंग करते हैं। तो जब हजारों लोग इकट्ठे होते हैं तो इनका बड़ा भव्य स्वागत होता है। लोग गुलाल लगाकर इनका स्वागत करते हैं। गांव में पटाखे छोड़े जा रहे थे और इनका स्वागत किया जा रहा था। दावत हो रही थी और हद तो तब हो जाती है जब उस इलाके के स्थानीय चौकी इंचार्ज होते हैं, पुलिस वाले होते हैं, उनको भी सम्मानित किया जाता है। इनके माध्यम से फिर तो बीच बीच में सम्मानित होते रहते थे, करते रहते थे और इधर से इधर घूमने होता था। उनके पास वर्दी जो थी उसके बारे में पता चलता है कि इन्होंने अमेजॉन से यानी कि ऑनलाइन अपनी वर्दी मंगाई थी, बैच मंगाए थे और जो भी केप मंगाए थे, हर चीज ऑनलाइन मंगाकर उसको पहनकर रोब किया करते थे। फेसबुक पर भी उन्होंने अपनी आईडी बनाई हुई थी, वहां पर भी सुनील कुमार आईपीएस लिखा हुआ था। और जैसे ही पता चला तो कई बड़े नेताओं के साथ, अधिकारियों के साथ उनके फोटो भी होते हैं। कोई पहचान ही नहीं पाया। यदि 26 जनवरी यानी कि गणतंत्र दिवस के प्रोग्राम को लेकर पुलिस सक्रिय नहीं होती, यदि पुलिस को नहीं लगता कि ऐसा ना हो कि यह फेक लोग कहीं नुकसान ना पहुंचा दे, तो पुलिस कभी भी शायद नहीं ढूंढ नहीं पाती, क्योंकि यह वहां से जा चुके थे और यह जा चुके थे। अगर गणतंत्र दिवस ना होता तो पुलिस फिर इनका शायद पीछा नहीं करती। दोस्तों, इस वीडियो से किसी को भी डराना या धमकाना नहीं, बल्कि आपको जागरूक करना है। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करें, साथ ही Julm ki duniya चैनल को सब्सक्राइब करें रोज एक सच्ची कहानी सुनने के लिए। धन्यवाद।